हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आप सभी के लिए एक स्वीट की रेसिपी जो कि अंदर एकदम जूसी और खस्ता भी है। तो आज हम बनाने वाले हैं Laccha khasta जो कि अंदर तक एकदम जूस हो गया, यानी कि अंदर तक एकदम चाशनी से एब्जॉर्ब होगा और एकदम खस्तापन रहेगा जो कि एकदम चूर चूर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। Laccha khasta बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगा लेते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया है डेढ़ कप मैदा। अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ टेबल स्पून ऑयल, तो यानी कि वन एंड हाफ कप हमने लिया है मैदा और one and half table spoon हम इसमें डाल लेंगे ऑयल और इसको हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स, यानी कि ऑयल जो है मैदे के साथ में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो बस फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे इतना ही ऑयल का इस्तेमाल करना है। आगे इस रेसिपी में हम घी का इस्तेमाल करेंगे जिससे कि इसका जो खस्तापन है बहुत ही अच्छा आएगा और बहुत ही एकदम टेस्टी हमारी रेसिपी बनेगी। तो इस तरह से घी को हमें मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो हमने ऑयल और मैदे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेंगे और इसका हमें थोड़ा हार्ड ही डो लगाना है, यानी थोड़ा कड़ा हमें डो लगा के तैयार करना है, एकदम सॉफ्ट हमें डो नहीं लगाना है, नहीं तो हमारी ये रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे हम बस मैदे को बाइंड कर लेंगे। बाद में हम जब आटे को रेस्ट देंगे उसके बाद हम अच्छे से इसे मसल लेंगे डो को। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डालकर मैदे को बाइंड करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसे बाइंड कर लिया है। बस मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा ही ऐसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी, यानी कि डो को थोड़ा सा बस ऐसे एक दो बार मसल लेंगे और इसे हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा के इसे हम कॉटन के कपड़े से ढक के रख देंगे। अब इसके ऊपर से हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। तो बस ज़्यादा नहीं, हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेके इसके ऊपर से लगा के कॉटन के कपड़े से हम इसे ढक देंगे। तो ये देखिए, बस इतना ही ऑयल हमें ऐसे लगा लेना है। अब इसे हम गीले कॉटन के कपड़े से पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के रख देते हैं, यानी कि आटे को हम रेस्ट दे देते हैं। तो यहाँ पे हमने इसे ढक दिया। तो बीस मिनट हो चुके हैं फ्रेंड्स। अब इसे हम आटे को एक बार मसल लेते हैं। तो ये देखिए, आटा हमारा अच्छे से रेस्ट कर लिया है। अब इसे हम एक बार ऐसे मसल लेंगे। हाथ में हमने ऑयल या पानी कुछ भी नहीं लगाया है, बस ऐसे सूखे हाथों से ही हमें इसे मसल लेना है। तो इस तरह से हमें इसे यहाँ पे अच्छे से मसल लेना है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे आटे को मसल के तैयार कर लिया है। अब इसे हम यहाँ पे ऐसे थोड़ा सा लंबा में रोल करके इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे, जिससे कि हमें रेसिपी बनाने में आसानी होगी। यानी कि इसे हम छोटे छोटे पोर्शन में तोड़ लेंगे, तो आप इसे तोड़ लें या फिर इसे कट कर लें, जिससे कि हम इसका पेड़ा बना सकें। तो मैं यहाँ पे इसे चकले पे थोड़ा सा इसे लंबा करके इसे चाकू से थोड़े छोटे छोटे पीसेस में कट कर लूँगी, यानी कि ऐसे देखिए इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो इस तरह से इसे छोटे छोटे पीसेस में कट करें या फिर आप इसके छोटे छोटे पोर्शन तोड़ लें। तो हमने यहाँ पे बाकी जो हमने पीसेस में कट किया है, एक को यहाँ पे ले लिया है, बाकी को हमने कॉटन के कपड़े से ही ढक के रख दिया है। तो एक को लेके ऐसे हम इसे रोल कर लेंगे, यानी कि उसका हम पेड़ा बना लेंगे। अब इसे हम ऐसे रोल करेंगे, यानी कि इसे पूरी या चपाती हम बेलते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसे बेल लेना है और इसे हमें एकदम पतला बेल के तैयार करना है। तो यदि ज़रूरत लगे फ्रेंड्स तो आप यहाँ पे सूखा मैदा लगा के इसे रोल कर लें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल इस तरह से इसे हमें इसे बेल लेना है। अब इसके ऊपर से हम लगा लेंगे घी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमें घी का ही इस्तेमाल करना है, ऑयल यहाँ पे न लगाएं। घी से जो है एकदम अच्छा खस्ता बनता है। अब घी लगाने के बाद उसके ऊपर से हम लगा लेंगे सूखा मैदा और इसको हम ऐसे हाथ से अच्छे से फैला देंगे और सभी साइड में हम अच्छे से घी और मैदे को ऐसे फैला लेंगे। अब इसे हम मोड़ेंगे तो पहले हम इसे थोड़ा सा उठा के आधे पे ले आएंगे, फिर हम ऐसे आधे पे मोड़ लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से जैसे मैं बता रही हूँ, यानी कि जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से हमें मोड़ लेना है। तो बस फिर से हमें उसी प्रोसेस से इसे लंबे में इसे मोड़ लेना है, तो यानी कि एक पॉकेट टाइप से बन जाएगा। अब इसे हम लंबे में ही बेल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसे ऐसे लंबे में ही बेल लेना है और इसे भी हमें बेल के पतला ही तैयार करना है। देखिए बिल्कुल इस तरह से ही हमें इसे लंबे में ही बेलना है, क्योंकि इसे हम लंबे में ही कट करेंगे जिससे कि हमारे लच्छे बने। तो उसके लिए क्या करना है कि हमें इसे लंबे में ही बेलना है। तो बिल्कुल इस तरह से इसे पतला बेल लें। अब इसे हम कट करेंगे तो चाकू की सहायता से इसे हम इसे पतले पतले स्ट्रिप्स में कट कर लेंगे। तो ये देखिए एकदम पतली पतली पट्टियाँ हमें काट लेनी है। इस तरह से हम पूरे जो हमने लंबी रोटी बनाई है उसको हम पूरे ऐसे ही कट कर लेंगे लंबे में ही।
तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ बिल्कुल उसी तरह से आप बनाएंगे तो आपकी ये रेसिपी भी एकदम खस्ता और जूसी एकदम परफेक्ट बनेगी। तो ये देखिए अब नीचे से हम इसे चाकू को लगा के ऐसे इसे उठा लेंगे। उससे पहले क्या करना है कि हमें इसके किनारों में पानी लगा लेना है, जिससे कि एक पास ये ज्वाइंट हो जाए, नहीं तो हम जब इसे फ्राई करेंगे तो ये खुल जाएंगे ऑयल में। तो ये देखिए दोनों साइड में इसे हमें ऐसे पानी लगा के यानी दोनों साइड से हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे, अच्छे से चिपका देंगे, जिससे कि ये फ्राई करते समय न खुले। तो अपने ऊपर के साइड में लगा लिया है, सेम प्रोसेस से हम इसे नीचे के साइड में भी लगा लेंगे। यानी दोनों सिरों को हमें ऐसे अच्छे से कवर कर लेना है, यानी कि चिपका देना है पानी की सहायता से, जिससे कि ये खुले ना। तो अब देखिए हमने यहाँ पे ऐसे हाथ में उठा लिया है। अब क्या करेंगे कि अब एक साइड में हम देखिए इस तरह से ऐसे हम आपस में एक पास इसे हम थोड़ा सा ऐसे ज्वाइंट कर देंगे और इसी तरह से हम नीचे में भी ज्वाइंट कर देंगे। यदि कोई पट्टी से छोटी हो तो उसे भी वहाँ जहाँ पे वो आए वहीं पे आप इसे चिपका दें। तो इस तरह से ये देखिए फ्रेंड्स, अब देखिए सब पास में एक इकट्ठा हुआ, तो जैसे हम गांठ लगाते हैं बिल्कुल उस तरह से ऐसे उंगली में दो उंगली के बीच में रख लीजिए और पीछे साइड से ला के ऐसे देखिए अंदर के साइड में ऐसे हमें मोड़ लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल इस तरह से। अभी देखिए इसे कितने लच्छे दिख रहे हैं, जब इसे फ्राई करेंगे तभी इसके लच्छे अलग अलग आ जाएंगे। अब सेम प्रोसेस से मैं यहाँ पे एक और बता देती हूँ। तो उसके लिए फिर से मैंने एक ऐसे पेड़ा बनाया, उसके हम इसे पतली रोटी बना लेंगे, उसके ऊपर से हम इसे घी लगा लेंगे। ऐसे हमने यहाँ पे घी लगा लिया है। अब फिर से इसके ऊपर हम सूखा मैदा डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी प्रोसेस से हमें सारी ऐसे लच्छे को बना के तैयार करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसके ऊपर हमने सूखा मैदा लगा लिया है। अब इसे भी हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। तो ध्यान से देखिए फ्रेंड्स वीडियो में जैसे मैं बता रही हूँ बिल्कुल ऐसे ही इसे फोल्ड करना है, यानी दोनों साइड से लाके हम इसे बीच में इसे फोल्ड कर लेंगे। फिर हम इसे लंबे में ही लाके इसे ऐसे फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब इसे हम लंबे में रोल करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स बस इसे लंबे में ही हमें इसे बेल लेना है। एकदम खस्ता और एकदम जूसी बनता है फ्रेंड्स। चाशनी की वजह से अंदर से एकदम चाशनी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है और लच्छा जो है एकदम क्रिस्पी उसका बना रहता है, एकदम खस्ता बन के तैयार होता है ये। जब आप ये तोड़ेंगे ना तो एकदम चूर चूर हो जाता है, यानी कि अलग अलग एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में आसानी से टूट जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे इसे लंबे में बेल लिया है, उसे भी हम ऐसे कट कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया। अब इसके ऊपर साइड में इसे देखिए पानी लगा के इसे चिपका लिए। इसे फ्रेंड्स अच्छे से सिक्योर कर ले पानी लगा के, नहीं तो ये जो फ्राई करेंगे तो अलग हो जाएंगे, तो आपके लच्छे ख़राब हो जाएंगे, वो अच्छे नहीं बनेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड में हमने ऐसे पानी से लगा लिया है। अब हम इसे चाकू की सहायता से अच्छे से इसे हाथ पे उठा लेंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से। अब फिर से हम ऐसे हल्का सा इसे फोल्ड कर लेंगे ऊपर के साइड में और एक पास ला के हम इसे चिपका देंगे। देखिए इस तरह से। और नीचे साइड में भी जैसे कोई छोटा हो पट्टी तो उसे भी वहीं पे चिपका लें और नीचे साइड में भी एक पास इसे अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये फ्राई करते समय ना खुले, नहीं तो हमारी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। अब इसे हम फिर से ऐसे दो उंगली के बीच में करके पीछे से इसे ला के इसे हम अंदर के साइड में मोड़ लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसे लाएं और अब इसे उंगली के बीच में इस तरह से इसे डाल लेंगे, यानी कि अंदर के साइड में हम इसे ऐसे मोड़ लेंगे, हल्का से इसे प्रेस करके वहाँ पे इसे अच्छे से चिपका दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए दूसरा लच्छा भी हमारा बन गया है। इसी तरह से हमें सभी लच्छों को बना के तैयार करना है। तो अब इसे हम फ्राई करने की प्रोसेस में चलते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमने इधर ऑयल को रखा है गर्म होने के लिए। तो ऑयल को फ्रेंड्स हमें ज़्यादा नहीं गर्म करना है, क्योंकि यदि हम ज़्यादा गर्म ऑयल में इसे फ्राई करेंगे तो इसके लच्छे अलग नहीं होंगे, अंदर ये कच्चे रह जाएंगे। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा इसे डो को देखिए डाला है। तो ये देखिए धीरे धीरे एकदम थोड़ा धीरे धीरे बबल्स आ रहे हैं, यानी कि अब ऑयल जो है हमारा हल्का गर्म है। तो इतने गर्म ऑयल में ही हम इसे लच्छों को डाल लेंगे, जिससे कि अंदर तक अच्छे से फ्राई होंगे और एकदम खस्ता बनेंगे। यदि आप ज़्यादा गर्म ऑयल में डालेंगे तो ऊपर से तो फ्राई हो जाएंगे, अंदर में कच्चे रह जाएंगे, जिससे आपकी रेसिपी अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए बिल्कुल इस तरह से इसे आप थोड़ा हल्का गर्म ही ऑयल में फ्राई करें, जैसे कि और गैस का फ्लेम फ्रेंड्स हमें लो रखना है, तभी इसके जो लच्छे हैं वो अलग अलग होंगे और एकदम ये खस्ता बनेगा और अंदर तक एकदम अच्छे से फ्राई भी होगा। तो जब एक साइड से आपको लगे कि अच्छे से फ्राई हो गए हैं तब इन्हें इनके दूसरे साइड में टर्न करेंगे हम, और सावधानी से फ्रेंड्स इसे टर्न करें, नहीं तो इनके लच्छे जो हैं वो इस टाइम पे अलग हो रहे होंगे, तो वो इसे बीच से टूट भी सकते हैं। तो इस तरह से हमें इसे दोनों साइड में टर्न करके इसे अच्छा सा हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें फ्राई करना है। तो ये देखिए दोनों साइड में हम इसे उलट पुलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, देखिए कैसे इसके लच्छे अलग हो रहे हैं, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। ये देखिए जो हमने इसे फोल्ड किया था वो देखिए कैसे ये लच्छे के अंदर भी एकदम लच्छे आ गए हैं।
तो फ्रेंड्स, इसी तरह से हमें इसे फ्राई करना है। यदि आपको सेकेंड बैच का फ्राई करना है तो उसके लिए क्या करें कि आप गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ़ कर दें, ऑयल को थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पे होने दें, फिर उसमें डाल के सेकेंड बैच को फ्राई करें। एकदम गर्म ऑयल में ही डाल के ना फ्राई करें, इस बात का आप ध्यान रखें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे लच्छे में अच्छा कलर आ गया है, अच्छे से एकदम फ्राई हो गए हैं। तो अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इसे निकाल लिया है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, लच्छों को हमने फ्राई करके तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में, यानी कि अब इसे हम चाशनी में डिप करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से ये लच्छे जो है बनके हमारे तैयार हुए हैं। अब इसके लिए हम चाशनी तैयार करते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ली है, उसी कढ़ाई में हम डाल लेंगे एक कप चीनी। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप पानी। तो पहले हम चीनी को डिजॉल्व होने देंगे, फिर उसे हम थोड़ा सा पका लेंगे, यानी कि चाशनी को हम थोड़ा अच्छे से उबाल आने देंगे। तो पहले इसे हम स्टर करके चीनी को घुला लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे एक कप चीनी का इस्तेमाल किया है, जो कि जैसे कि हमारी जो चाशनी है थोड़ी बच जाती है। तो यदि आप इस प्रपोर्शन से बना रहे हैं तो आप यहाँ पे आधे कप चीनी का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी चाशनी जो है बचेगी नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चीनी जो है हमारी ऑलमोस्ट घुल चुकी है, बस थोड़ी बहुत ही रह गई है। तो इस तरह से हम इसे चला के चीनी को पहले घुला लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, चीनी हमारी अच्छे से घुल गई है। अब इसमें अच्छे से उबाल आ रहा है, यानी कि जो चाशनी है अच्छे से हमारी बॉयल हो रही है। तो अब इसमें जो हमने तैयार किए हुए हैं लच्छे, उसको हम इसमें डाल लेंगे। तो अब यहाँ पे मैंने सारे तैयार किए हुए लच्छों को डाल दिया है। तो गैस का फ्लेम फ्रेंड्स हमने यहाँ पे मीडियम कर लिया है और एक दो बार इसे हम उलट पलट लेंगे चाशनी में, बार बार इसे न टर्न करें, एक दो बार इसे हम टर्न कर लेंगे, जिससे कि जो चाशनी है वो अंदर तक अच्छे से पहुँच जाएगी, यानी अंदर तक इसमें जो चाशनी होगी अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी, जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। नहीं तो ये ऊपर ऊपर ही चाशनी रहेगी तो अंदर ये फीका लगने लगेगा। तो इसे थोड़ी देर के लिए चाशनी में छोड़ दें, यानी कि इसे थोड़ी देर के लिए पका लें। अब हमने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर लिया है और इसे हम निकाल लेंगे, क्योंकि जो चाशनी है वो अंदर तक अच्छे से आ गई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे लच्छा खस्ता जो है बनके तैयार हो गए हैं। देखिए कि देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं ना। तो मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। तो देखिए एकदम तोड़ने पे एकदम ये चूर चूर हो जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कैसे इसके जो लेयर्स हैं कैसे देखिए अलग अलग हो रहे हैं। ये देखिए, और देखिए फ्रेंड्स, तोड़ने पे ही पता चल रहा होगा कि एकदम खस्ता है। ये देखिए। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाइए। यदि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और इसी आने वाली नई नई इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो आप भी इसे बनाइए, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे एंजॉय कीजिए। मिलते हैं हम एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।